नमस्कार दोस्तों, और एक टॉपिक को लेके आपके सामने आ गए हैं हम। तो प्लीज अगर आप मेरा चैनल में नए हो तो प्लीज चैनल को जाके सब्सक्राइब कीजिए, और अभी तक अगर मेरा इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो अप नहीं किए हो तो मेरा इंस्टाग्राम चैनल को भी आप लोग फॉलो कर लीजिए। दोस्तों, आईबीए ने बैंक पेंशनर और बैंक रिटायरीज के लिए जो डीए पेबल है February 2022 टू July 2022, इसके लिए सर्कुलर घोषित कर दिया है। और इस सर्कुलर में बता रहे हैं Dearness relief payable to pensioner for the period Feb 2022 to July 2022। October 2021 में 8,210.75 था, नवंबर में 8,263.34, उसके साथ साथ दिसंबर 2021 में 8,243.62 हो गया है। इन बैंकिंग एम्प्लॉयज के लिए रेगुलेशन 37 और 1995 का जो रूल्स है, इसके लिए Dearness रिलीफ पेबल होगा पेंशनर्स के, के, के लिए। उसके लिए दोस्तों आईबीए ने एक चार्ट भी तैयार कर दिया है। उस चार्ट को मैं आपके सामने दिखाती हूँ। उस चार्ट में पार्ट वन में बता रहे हैं जो लोग जो लोग नवंबर 92 से लेके जुलाई 1993 के बीच में रिटायर्ड हुआ है, उसका स्लैब होगा 1909, एवरेज इंडेक्स है 8239, अप टू 1250 के लिए परसेंट होगा 1279.03। उसके साथ साथ पार्ट टू में जो लोग 2002 फरवरी में रिटायर्ड हुआ है, उसके साथ साथ जुलाई 2002 में उसका स्लैब होगा 1772, ठीक है। उसके साथ साथ जो बेसिक पेंशन है पार्ट थ्री में 2000 फरवरी 2022 से लेके जुलाई 2022 तक जो फर्स्ट अप्रैल 1998 में रिटायर्ड हुआ था, उसका स्लैब होगा 1638। और जो लोग फर्स्ट डे नवंबर 2002 को रिटायर्ड हुआ था, उसका स्लैब है 1487। उसके साथ साथ दोस्तों जो 2017 में मतलब इलेवेंथ बाइपार्टाइट सेटल में सेटलमेंट में रिटायर्ड हुआ था, उसका रेट ऑफ पेंशन होगा 32.97% और उसका स्लैब होगा 471। यानी कि एआईबीए और उसके साथ साथ जो वर्किंग यूनियन ने जो सर्कुलर दिए थे, सेम टाइप का सर्कुलर आईबीए भी जारी कर दिया है। लेकिन अगर आईबीए अभी तक सर्कुलर नहीं जारी करते तो सोचा जाता कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन एआईबीए और आईबीए का सर्कुलर सेम टू सेम ही है, तो चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। Thank you so much. Next video लेके बहुत जल्दी आने वाले हैं। Thank you.